आई फ्रेंट्स तेसे हैं आप सर लोग बहुत अच्छे हूंदे हैं आप यह बहुत ही संपल से रेस्कों यह आई हूं जो है डान्डियन मश्रूप सिधारों जो क्या प्रेस्वान सो जाती और तफिंखाते हैं आप सको तुभात ही असानी से दरने बना सकते हैं मैं देगे कितना बिसपी है कितना चास तल्या ना है और अब तो ही देग अगजिए से पता जैम दाए है सबसे पर लेना है तेल यह एक चोथाई कब उसमें डालोंगी एक चम्मच बारी कटा लेस्सों बारी कटी वी अधरत के चमच और बारी कटा हुआ बारी कटा हुआ अदा चमच और इस्टेणों को कि अच्छे से हमें पूं लेना है तेल के मातर आप गंप रखना चाहें और गंप कर सकते हैं अच्छे से भूंने के बाद आप दो से तीन चमसें यह सकते हैं चल्ग और बूंन की ठी선 मश्रु रखाऒ कर है हैं हैं फाइन चॉप कर रिख एक्रण स्ट लिए त्मों है कि इत्तम पानी ना रहे तब तक होना और मुंते समें ध्यान रखना है कि आज को हमें बहुत तेज रखनी है तो कि जितने तेज आत्रों पी उतनी ही जल्दी मश्रूम का सारा पानी शूप जाएगा अब शूठने के वाल इसका दाली हूँ काली मिर्ज आधा चमच नमक स्वातनुसा थोड़ा ही नमक टालीएगा और मैंने लिया है इसमें मिक्स पीज़ा हब वो टाली हूँ उसका टी हाँ व बंद कर देते हैं और इसको थंडा उड़ेते अब यह देखें थंडा हो गया है कम अधिया देमने में ठध करने में थंडा करना है तो चलाते रहे हैं तो तो disgust कम से कभटना हो अभी ठंडा हो जाता है जूए थंवर धीज़ गर gini करि अई चाहें तो चीस की मांथ तो आपको और भी बढ़ा सकते हैं अपने हिसाब से मैंने 400 ग्राम मश्रूम में 300 ग्राम चीज जा लिए आप चाहो तो 200 ग्राम भी कर सकते हो तो यह हो गई फिलिंग तरिया अब हमें इस पिंग्रो शीट में ने के मार्केट समगा रखी हैं इसको मैंने 20-25 में तक थोक अब मैं देखिए आराम से एक-एक sheet को निकाल को बहुत प्यार से इसको धीमेधी में फूल करेंगे तो एक-एक sheet आपके आराम से निकाल आएगी तो अपको बहुत पतली sheets होती है तो बहुत आराम से निकाल लिएगा और सबसे बड़ी बात इसको को बिल्कुल रुम टप तक लियाना है उसके बाद इसको निकालना है यह देख सकते हैं पिल्कुल हाथ दिखरा है ट्रांस्पारेंट इसी तरीके से यह सारी शीट से कल लीजेगा जितने आपको रोल बनाने मैंने चार यह पांच रोल से काली है अब भी बहुत बढ़ी है तो मैं इसको हाफ कट कर ल कपड़े से ठाके रखना है तो कि हवा लगते ही सूखने लगे इसलिए इस तरीके से धाग तीचे तहां कि इसमें एक खलकासा नमी बनी रहे हैं जैसे कि जो हमारी बाकी की शीट से वह सूखे ना बस अब शीट के पीचों पीच में मश्रूम रखना है एक से गेर्चमत ही रखिएगा आप जहें तो रख सकते हैं अगर आपकी शीट और बड़ी हो तो मैते की स्लेरी बनाई है जो हम लोग चाता तर सब जब कुछी बनाते हैं लगाते हैं साइट स्नों को लगाना है चारो तरफ से अच्छे से और इसको ट्रैंगल फोल्ट देना है मतलब इस तरह से और ऐसे उसके बाद इसके आगी हलका सा मुझे लगाया है मैंने मैता ठोड़ा सब पूल करके इसको रोल कर दिया है इस तरह के सबीट और जैना के रोलेड है जार रोलेड हलका सब पीछी के तरफ कुछ करते जाईएगा तो थोड़ा से आपका रोल जो है वो टाइट होते हैं और साइट्स में जो स्लरी है उसको लगाते जाएगा मैदे की चिपकता जाएगा जिस तरह के देखे मैं दिखा रहे हो तो अराम से आपको करना है बहुत ज़्यादा चलते बाजी नहीं करनी है फिर शीट पतली होती है तो तूट सकती है फिर खोल क ध्यानके का घोल हर मोड पर आपको लगाना ही लगाना है बस साइट से मोड़ते चाहिए और रोल को टाइट करते चाहिए और अराम से रोल बनाते चाहिए बन गया, पहला सिकार रोल, सिकार बन गया, आप इसी तरीर के से और बना लेते हैं, मैंने 8 से 10 बना हैं, मिक्षर में आपके कम से कम 15 बनेंगे, टेल को बहुत अच्छा गरम कर लेना है, उसके बाद इंको डालना है, ये बहुत जल्दी ही ब्राउन हो जाएंगे, तो बहुत त्यान रखना है, मुश्किश से इसको 2-3 मिलते लेगा, और ये अच्छे से पक्के इल्टम गोल्डन गोल्डन हो जाएगा, ये देखिए, आप देख सकते हैं, जैसे आपने डला वैसे ये कलर्स का बन गया, और ये देखिए, बहुत इस अच्छे से गोल्डन गोल्डन स हमारे मश्रूम सिगारोस निकल के आ गया है, तो बस बना ये, ये देखिए कितने प्यारे से लग रहे हैं, मन कर रहा है अभी खालो इस पर और उन्दा से चीज जो मेल्ड होके ना मज़ा आ जाएगा, आप इसको चाहे तो सुचीर सॉस के साथ, चाहे तो प्रीन चक्नी के साथ सब कर सकते हैं, और ये केचप के साथ, मैं आपको तोड़ के भी दिखा देलिए कितना क्रंची है, ये देखिए, वाओ, और इसमें कितना सारी चीज है, वाओ, ये देखिए, मज़ा आ गया देखिते हैं, बस पूर से टीप सेंस्रीक सर्फ बंग नानत के आविस पो इसमें बनाए जाएता, और इसमें आपके डेस्ट को आपके खाते रहे के आपको मज़ा आ जाएता, रेस्टरांट के सिदार होताना बंद दाव दिखिए, तो फिर जाली से बनाए इस रेस्पी खो और पे बुचरता है आप रेस्पी कैसे लगी, अंची या नियो तो ला